Hello Friends Welcome Back to Whether and 테 знаете QP So Friends, M Н subsidiaries वेयरा नहींतना है प्रडीप और आज की विडियो में हम किर विडियो के तरहे कुछ इस्पेशल टिप्स आपको यहां पर बताने वाले हैं विडियो को सुरू सेने एने दर्ट टक जरूर देखने हैं इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने Realme C2 Android Mobile को अच्छे तरगे से समझ पाओगे और काफी अच्छे फीचर्स आप यूज़ भी कर पाओगे उसे चली फ्रण्स वीडियो के स्टार्ट करते हैं और आज के स्टार्ट करते हैं और आज के स्टार्ट करते हैं और आपको नए आ अज चैनल को सबस्काइब करना मत भूलएगा और जिन लोगों ने सब्सकाइब कर में बहुत-बहुत धन्यवाद चलि फ्रेंट से आज करते Г्विडियो Because 산 कि बताने वाला हूँ दोनों ही heavenly Apps काफी आसान हैं आपको जो भी बैटर लगे आप उसे फॉलो सकते हो चली felt सबसे पहले आपको डार्यक मोड इनेवल करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ऑपन करने के बाद friends आपको सब से नीचे हैं अभी मैं friends realme C2 की इस feature के बारे मैं बताने वाला हूं तो friends यहांपा आपको lasts ओप्षण को मिल रहा होगा Realme Lab इस पर आपको प्रेस कर देना है प्रेस कनके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ओप्षन देखता है डार्क मोड इसे आप देख सकते हो अभी मेरा ओफ है और मैं अभी इसे इनेबल कर देता हूँ यहाँ पर आपको ओप्षन दिख चाहिएगा इनेबल आप देख सकते हो अभी डार्क मोड इनेबल हो चुका है और काफी ज्यादा अट्रेक्टिव लग रहा है यह जैसे ही आउन हुआ है देखे एंड्रू मोबाइल की काफी फीचर्स बदल चुके हैं और बहुत ही बैतरीन यह फीचर्स लग रहा है रियल में सीटू में देखन को फ्रेंड्स आप जब भी इसे इनेबल करते हो आप जब इसे नायट में यूज करोगे तो आपको यह काफी ज्यादा मजा देगा तो फ्रेंड्स आइघोब आज का यह फर्ष्ट इस्टेप आपको समझ में आ चुका हो काफी आसान है सैटिंग्स में जाना है इसे CT answer ko down करना है और यहां पर आपको नीचे इसे स्क्रॉल कर देना है यहां पर फ्रेंड्स अगर आपका डार्क मोड यहां पर उन्हाफ कर सकते हैं और अगर आपके अधी से दार्क मोड सो नहीं हो रहा है तो आप क्या कीजिए यहां पर यह उपर सिंबल आ रहा है इस पर आपको प्रेस कर देना है प्रेस कन के बाद आपके सभी नोटिफिकेशन बार उपन हो जाएंगे आप इनमें से रीड कर लीजिएगा नोटिफिकेशन बार आपका डार्क मोड कौन सा है तो कर दिजेगा इस तरीके से आपको डार्क मोर्ड के बैतरी इन फीचरस में आप काफि ज्यादा रियल में सीटु को इंज्या कर पाओगे और आपको अगर आप वो हो चुके हो इस लाइट मोड को देखते देखते तो आपको डार्क मोड भी यूज़ करना चाहिए क्योंकि यह काफी ज़्यादा नाइट में तो बहुत ज़्यादा मज़ा देता है यूज़र्स को फ्रेंट्स आई होप आज कहीं वीडियो आपको समझ में आया होगा और यह दो इस्टेप भी आपको बहुत आसानी से समझ में आ चुकर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो अगर नहीं आया है तो आप अपने चोईस रख सकते हो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जरूर कर लेना चली समें आपको लेकर आपको नहीं आपके सकते लीओ किसमुन द द एकंष भी आपके καो रंपी बाहं हो